दोस्तों, Indian railway finance corporation limited यानी irfc की बात करें तो स्टॉक ने आज काफ़ी शानदार तेजी बताई, लेकिन जो क्लोजिंग है वो गिरावट के साथ हुई और उसके पीछे वजह बाजार में गिरावट। बाजार ने आज ऑल टाइम हाई बनाया और उसके बाद में प्रॉफिट बुकिंग हाई हो गई और बिल्कुल आरवीएनएल में भी ऐसा ही हुआ, वहाँ पर भी कुछ गिरावट देखने को मिली है। लेकिन इसके बीच में कुछ बड़ी Good News निकल के आ रही है जो इशारा कर रही है कि बहुत जल्द यहाँ पे एक ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिल सकती है। यहाँ पे जो सबसे बड़ी बात है कि काफ़ी लोगों को बार-बार ये मन में डाउट भी आते हैं कि स्टॉक जो 20-25 के आसपास था वो लगभग 170-80 तक पहुँच चुका, अब और कितना दौड़ेगा। तो आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि स्टॉक मार्केट में शेयर की प्राइस बढ़ने की कोई भी लिमिट नहीं होती है। स्टॉक जो आज 100-200 का है वो 2000 तक भी जा सकता है और भविष्य में वो 20,000 भी हो सकता है उसके कामकाज के दम पे। ये ऐसे ही स्टॉक है रेलवे के जो आने वाले समय बड़ा कमाल कर सकते हैं, क्योंकि सरकार ने अपना विजन क्लियर कर दिया, आने वाले समय रेलवे सेक्टर में बहुत सारा इन्वेस्टमेंट होने वाला है। अलग-अलग डिवीजन में, अलग-अलग सेक्टर में, अलग-अलग तरीके से बहुत सारा निवेश आने वाला है। ऐसे में ये स्टॉक कमाल कर सकता है। तो क्या इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस पी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले irfc के कारोबार की बात करें तो आज शुरुआत तो पॉजिटिव हुई 176 पर, क्लोजिंग थी फ्राइडे की 173 के आसपास। इंट्राडे में 179 का हाई भी बना, क्योंकि बाजार में काफ़ी अच्छी तेजी बनी थी, दौड़ लगाई बाजार ने, लेकिन ऊपर के लेवल से आ गई प्रॉफिट बुकिंग। और जैसे कि बाजार ऑल टाइम हाई के बाद में प्रॉफिट बुकिंग चपेट में आया, बिल्कुल irfc में वैसे हुआ और इसने 172 का लो बनाया। क्लोजिंग अंत में नीचे की तरफ ही रही 172 पर, जहाँ पे 0.52% की गिरावट देखने को मिली, यानी लगभग आधा परसेंट की गिरावट। अगर हम बात कर ले आरवीएनएल की तो यहाँ पे लगभग फ्लैट क्लोजिंग थी 374 के आसपास ही, जो क्लोजिंग थी फ्राइडे की 0.093% की गिरावट थी, लेकिन इंट्राडे में स्टॉक 386 तक दौड़ा। तो इसके पीछे वजह की लगातार काफ़ी बड़े प्रोजेक्ट कंपनी को मिल रहे। कंपनी को एकदम रिसेंटली अभी 156.47 करोड़ का साउथर्न रेलवे की तरफ से प्रोजेक्ट मिला है। तो एक के बाद एक लगातार प्रोजेक्ट कंपनी के पास आ रहे हैं, ये कंपनी कमाल करने को बिल्कुल तैयार है। अब जैसे कि मोदी 3.0 गवर्नमेंट अब तैयार हो चुकी है नई सरकार संभालने को, आने वाले समय उनके जो प्रोजेक्ट है जो अभी पहले ही अनाउंस हो चुके हैं वो सारे प्रोजेक्ट कंप्लीट होंगे, क्योंकि सरकार रिपीट हो चुकी है। तो इंफ्रा के ऊपर, बुलेट ट्रेन के ऊपर जो इस समय सरकार अपने उस पोर्टफोलियो में सबसे आगे रखे हुए है। तो गवर्नमेंट की प्रायोरिटीज़ में बहुत सारे जो प्रोजेक्ट है उसमें आप देख सकते हो कि रेलवे से संबंधित है और आप ये देख सकते हो कि इसके लिए काफ़ी ज़्यादा कैपेक्स बढ़ेगा। और जैसे अब नई सरकार का बजट का ऐलान होगा उसमें भी रेलवे सेक्टर के लिए अनाउंसमेंट और बढ़ने की संभावना बनेगी। पिछली बार भी रेलवे का बजट बढ़ाया गया है।
सबसे बड़ी बात है कि सरकार ने पहले ही हंड्रेड डे का एक रोड मैप तैयार कर लिया है और उसके अंदर रेलवे को मजबूती के साथ आगे रखा गया है, जिसमें रेलवे की सेफ्टी के लिए, इसके अलावा बुलेट ट्रेन्स के लिए और दूसरा इसमें डिजिटल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करने के लिए एक सुपर ऐप लाने के लिए ये सारी की सारी योजनाओं को फलीभूत किया जाएगा। तो ये जो नई गवर्नमेंट है, ये अब देखिए इस बार की जो पॉलिसी है उसमें रेलवे सेक्टर के माध्यम से डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना, नेशनल ट्रांसपोर्टर, इसके अलावा और आउटसोर्सिंग के माध्यम से नॉन कोर जॉब्स क्रिएट करना, यानी लोगों के रोज़गार किस तरह से मिले रेलवेज़ के माध्यम से उस पर फोकस किया जाएगा। और ये तभी पॉसिबल है जब बहुत सारे प्रोजेक्ट शुरू किए जाए अलग अलग। तो इंडिया की बहुत सारे जो यूथ है वो रेलवे सेक्टर में इन इस समय अपना रोज़गार करने के लिए तैयार है, वो यहाँ पे जॉब चाहते हैं और काफ़ी समय से जॉब वैकेंसीज भी है जो इस समय नहीं भर पाई है। तो अब ये आने वाले समय देख सकते हो कि जो लगातार क्रिटिसिज्म मिला है बीजेपी गवर्नमेंट का कि उन्होंने जॉब क्रिएट नहीं की है, अब की बार वो फोकस रहेगा कि ज़्यादा से ज़्यादा जॉब क्रिएट की जाए। रेलवे इसके लिए एक बड़ा सेक्टर है जिसमें काफ़ी ज़्यादा जॉब अपॉर्चुनिटी है। अब वंदे भारत स्लीपर ट्रेन भी आ रही है जिसके लिए और नए आप देखें तो स्टाफ की ज़रूरत पड़ेगी, तो ऐसे में बहुत सारी नई अपॉइंटमेंट हो सकती है। आने वाले समय दूसरी और वंदे भारत के अलावा जो वंदे भारत मेट्रो भी होगी, इसी तरह से काफ़ी बड़े प्रोजेक्ट और आने वाले समय पूरे होंगे, जिसमें आप देख सकते हो Udhampur Srinagar Baramulla rail link project है, कश्मीर क्षेत्र के लिए बड़ा एक प्रोजेक्ट है, इसमें एक बड़ा सबसे बड़ा चिनाब ब्रिज बनेगा। तो काफ़ी अच्छी Good News है इसमें रेलवे से संबंधित कंपनियों के लिए, चाहे वो irfc हो, आरवीएनएल हो या दूसरी रेलवे की कंपनियां हो। इसके अलावा देखें तो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से करीब 5.5 लाख करोड़ के जो प्रोजेक्ट है जो इस समय ओवर रन चल रहे कॉस्ट के हिसाब से, जो काफ़ी बड़े प्रोजेक्ट जो डिले भी हुए काफ़ी ज़्यादा। तो अप्रैल 2024 की बात करें करीब 448 रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट है जिसकी कॉस्ट 5.5 लाख करोड़ के आसपास है। और ये देख सकते हो कि जो कॉस्ट है ये लगातार इसकी बढ़ रही है क्योंकि प्रोजेक्ट कुछ डिले हो रहा है और डिले होने की वजह से खर्च बढ़ रहा है। तो अप्रैल में देखें तो ये गवर्नमेंट प्रोजेक्ट के जो 20.09% के आसपास, जो 18.65% के आसपास था पिछले महीने। तो डिले होने की वजह से जो ओरिजिनल कॉस्ट है उससे कई ज़्यादा उसमें और बढ़ोतरी हो जाती है और ऐसे में सरकार चाहती है कि जल्द से जल्द वो सारे प्रोजेक्ट कंप्लीट किए जाए। इसके अलावा जो बड़ी एक और अपडेट निकल के आ रही है, national president of Indian railway infrastructure providers association यानी IRIPA की तरफ से जो अशोक कुमार पाठक है उनकी तरफ से जो बयान निकल कर आया है कि जो नई सरकार का गठन हुआ है वो विकसित भारत के लिए रेलवे सिस्टम में बहुत सारे आमूल परिवर्तन करने को तैयार है, रेलवे इंफ्रा के लिए खर्च करने को बिल्कुल तैयार है। तो सरकार एडवांस हाई स्पीड ट्रेन लाने को बिल्कुल तैयार है। इसके अलावा रेलवे इंफ्रा के लिए सेफ्टी के ऊपर सरकार का फोकस है, रेलवे के दोहरीकरण के लिए, रेलवे स्टेशन के रीडेवलपमेंट के लिए, ये सारे प्रोजेक्ट आने वाले इसमें सरकार जल्द से जल्द कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। यानी आने वाला जो पाँच साल का पीरियड है ये रेलवे सेक्टर में बहुत सारा परिवर्तन लेके आएगा, जिसकी शुरुआत ऑलरेडी पहले ही हो चुकी है। तो जिस तरह से ये बयान एक के बाद एक निकल के आ रहा है वो इशारा करे कि रेलवे सेक्टर में तूफानी तेजी की संभावना बन रही है। अब IRFC वर्स RVNL दोनों में से कौन सा स्टॉक मजबूत है जिसने अच्छा प्रदर्शन किया है 2024 में?
तो एक तरह से देखिए तो दोनों ही स्टॉक मल्टी बैगर साबित हुए पिछले एक साल में। इस समय देख सकते हो कि irfc का मार्केट कैप 2.34 लाख करोड़ के आसपास एक बड़ी कंपनी बन चुकी है। और आप देख सकते हो कि पिछले छः महीनों में यहाँ पे देखें तो 21% की वृद्धि देखने को मिल रही है और यहाँ पे 2024 में एक सौ सोलह प्रतिशत का ज़बरदस्त रिटर्न दिया स्टॉक ने। और आप देख सकते हो कि बेहतर प्रदर्शन करा। इस समय आर ओ इसका देखें तो 13.07% के आसपास स्टेबल है और इसका पी रेशियो देखें तो आप देखो कि thirty five point two nine X के आसपास है। अब यहाँ पे देखो कि राजेश सतपुते जो सेबी रजिस्टर मार्केट एडवाइज़र है उनकी तरफ से 190 से 200 के आसपास स्टॉक जाता है तो एक बार आपको प्रॉफिट बुक करना चाहिए, क्योंकि मार्केट में बहुत ज़्यादा इस समय वॉलेटिलिटी दिख रही है। लेकिन आप देख सकते हो कि यह स्टॉक आने वाले समय बेहतर प्रदर्शन करेगा। भले इस समय थोड़ा सा आपको वैल्यूएशन के मामले में एक्सपेंसिव दिखाई दे क्योंकि स्टॉक ट्वेंटी रुपीज़ से दौड़ना शुरू हुआ था, लेकिन अभी इसके अंदर बहुत सारा पोटेंशियल है। तो इसमें आप देख सकते हो कि बहुत सारे जो मार्केट एक्सपर्ट बाय की रिकमेंडेशन दे रहे हैं। सबसे जो बड़ी बात है कि एफआई और म्यूचुअल फंड की तरफ से अपनी होल्डिंग ऑलरेडी डिक्रीज की गई है, उन्होंने अपनी प्रॉफिट बुकिंग कर ली है। ऐसे में आने वाले समय वो फिर से यहाँ पे लौट के आएंगे और उनका निवेश आना शुरू होगा जैसे शेयर की प्राइस बढ़नी शुरू होगी। फिलहाल इसके पास मिनी रत्न का दर्जा है, आने वाले समय ये नवरत्न कंपनी बन सकती है। ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए अच्छा मौका है कि irfc में खरीदारी की जाए और जैसे कि अब रेलवे के इतने प्रोजेक्ट शुरू होंगे तो उसमें irfc का रोल बिल्कुल बढ़ेगा और स्टॉक कमाल कर सकता है। दूसरी तरफ आरवीएनएल देखें तो इसने भी बेहतर प्रदर्शन किया है और पिछले एक महीने में 44% का ज़बरदस्त रिटर्न दिया है। ईयर टू डेट के हिसाब से 111% का बम्पर रिटर्न दिया है स्टॉक ने। इसका अगर पी रेशियो देखें तो fifty three point three three six X है और इसका R O eighteen point six zero percent के आसपास स्टेबल है। और आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो दो एनालिस्ट है इसमें स्टॉक में होल्ड की राय दे रहे। मार्केट एक्सपर्ट देख सकते हो कि सेठी फिनमार्ट के विकास सेठी ने इसमें खरीदारी की सलाह दी है। उन्होंने इसका जो टारगेट रखा 425 के आसपास है, 395 का स्टॉप लॉस लगा के आप इसमें खरीदारी करें। काफ़ी बड़े प्रोजेक्ट है जो कंपनी एक के बाद एक कर रही है, हर दूसरे दिन कंपनी को एक प्रोजेक्ट मिल रहा है। ऐसे में आरवीएनएल भी कमाल कर सकता है। दोनों रेलवे के शेयर बहुत अच्छे हैं, लॉन्ग टर्म का नजरिया लेकर निवेश करना चाहिए। शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर तो थोड़ा सा वेट करें, बाजार को स्टेबल होने दें। इस समय बाजार ऑल टाइम हाई पे कुछ करेक्शन आ सकता है तो थोड़ा सा एक करेक्शन में डीप में खरीदारी के बारे में मौका तलाशें। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर्स वाले ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friends.